ध्यान से देखना आप बोर्ड पे cash flow statement. सबसे पहले तो क्वेश्चन अराइज होता है कि cash flow statement है क्या। एक है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अगर आपसे मैं पहले डिस्कस किया है 11th class में, अगर आपको पता हो, कुछ बच्चों को पता भी हो सकता है कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है। तो जैसे ही मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नाम लेता हूं तो क्वेश्चन ये अराइज होता है कि sir balance sheet and profit and loss, लेकिन वो अधूरी बात थी सिर्फ। फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब होता है balance sheet, profit and loss और cash flow statement. यानी financial statement include balance sheet और पी एंड एल तो है ही है, और साथ के साथ ये भी मेरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही पार्ट माना जाता है, जिसको बोलते हैं cash flow statement. <laughs> अब बात ये आता है कि cash flow statement क्या है। cash flow statement से पहले फंड फ्लो स्टेटमेंट हुआ करता था, उसके अंदर सोर्स और एप्लीकेशन के बेसिस पे किया करते थे हम। लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे ट्रेंड चेंज हुआ तो फंड फ्लो स्टेटमेंट एक तरीके से खत्म हो चुका है, लगभग लगभग बहुत ही कम यूज होता है, और उसके जगह पर रिप्लेस किसको कर दिया गया, cash flow statement को। फंड फ्लो स्टेटमेंट में जो तरीका था करने का वो थोड़ा सा जो है क्लेरिफाई नहीं हो पाता था उसमें, इसमें हर स्टेप के हिसाब से करा हुआ है। पहले क्या था, डिटेल में नहीं होता था, अब इसको डिटेल में डाल दिया इन्होंने। तो cash flow statement बनाने का पर्पस क्या है, सबसे पहले यहां पे जो फ्लो वर्ड है ना, उस फ्लो वर्ड का मतलब है या तो आउट हो जाए या इन हो जाए। इसका मतलब या तो हमारे पास से पैसा चला जाए या पैसा आ जाए, तो मैं बोलूंगा कैश का फ्लो हो गया। ऐसा नहीं कि पैसा जा रहा है तभी फ्लो है, आ रहा है तभी फ्लो है, आउट या इन कुछ भी हो जाता है तो मैं सिंपल लैंग्वेज में बोल दूंगा जी ये तो कैश का फ्लो हो गया है। मैक्सिमम मार्क्स जो है आपके एग्जाम में ये 8 मार्क्स का आएगा क्वेश्चन। अब इसके अंदर आपके मैं कैश फ्लो का सबसे पहले पर्पस बताऊं तो देखो, जैसे कि मैं आपके सामने एक प्रॉफिट एंड लॉस बना लेता हूं रफली। ये मेरा प्रॉफिट एंड लॉस है। मैंने बाय साइड में ग्रॉस प्रॉफिट लिखा और सपोज करो 10 लाख रुपए लिख दिया मैंने। टू साइड में कुछ खर्चे मैंने दिखाए, जैसे फॉर एग्जांपल डेप्रीशिएशन जो है 1 लाख, जैसे for example loss on sale of फिक्स एसेट्स, जो कि मैं यहाँ ले लेता हूँ सपोज करो एक लाख, और तीसरा मैं ले लेता हूँ टू सैलरी, जो कि ये ले लिया मैंने दो लाख। तो आप यहाँ पे फाइनली नेट प्रॉफिट तो निकाल ही सकते हो। दस लाख रुपए आ गया, दस लाख में से चार माइनस कर दोगे तो छह लाख रुपए आ गया हमारा नेट प्रॉफिट। नॉर्मली हमने नेट प्रॉफिट निकाल लिया छह लाख रुपए। अब नेट प्रॉफिट से हमारे माइंड में क्या क्वेश्चन अराइज होता है कि सर नेट प्रॉफिट है तो मेरे पास अगर ड्रॉर है, अगर मैं बिजनेस पे बैठा हूँ तो एक साल का फटाफट मैं ड्रॉर में चेक करूँगा, या मेरे पास जहाँ पैसे रखता हूँ उसको गिनूँगा कि भाई छह लाख कमा लिए तो छह लाख होने भी तो चाहिए। लेकिन आपके पास छह लाख नहीं मिलेगा, ज्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है। <laughs> मैंने गिना तो मुझे पता है कितना मिला, नौ लाख मुझे, सॉरी आठ लाख रुपए मुझे मिला। मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ कि सर यहाँ पे छह लाख का आना चाहिए नेट प्रॉफिट, लेकिन मुझे मिल कितना रहा है आठ लाख, ऐसा क्यों? तो इसके रीजन मैं बताता हूँ। जैसे डेप्रीशिएशन खर्चा है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में दिखाया है, लेकिन खुद सोचो दस लाख का मशीनरी था, उस पर दस परसेंट डेप्रीशिएशन लग गया एक लाख, क्या उस एक लाख का पेमेंट किया है मैंने? वो पैसा तो गया ही नहीं, तो पैसा तो मेरे ड्रॉर में ही होगा वो। तो यानी ये यहाँ पे खर्चा है, ठीक है, लेकिन इसमें पेमेंट नहीं गया। तो जब इसका पेमेंट नहीं गया तो हमारा एक लाख रुपए मैंने ज्यादा माइनस कर रखा है कैश के पॉइंट ऑफ व्यू से। Loss on sale of fix assets, मैं अपना लैपटॉप चालीस हजार वाला अगर मैं बेच देता हूँ बीस हजार में, नुकसान कितने का हो गया? बीस का। तो क्या ये बीस हजार रुपए का पेमेंट करूँगा मैं? नहीं करूँगा, किसी को नहीं करूँगा मैं पेमेंट, क्योंकि वो तो लॉस है। लेकिन फिर भी पेमेंट नहीं किया तो प्रॉफिट एंड लॉस के तो डेबिट साइड में दिखाना ही पड़ेगा। जब प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में दिखाया जा रहा है तो लॉस है, लेकिन इस लॉस को हम पेमेंट नहीं कर रहे, तो इसका मतलब इसमें भी पैसे नहीं गए। सैलरी, क्या सैलरी मैंने पेमेंट किया होगा, पैसे गए होंगे, ये ठीक दिखाया है, यानी दो लाख रुपए सिर्फ ठीक है जिसमें कैश गया है, बाकी के जो दो लाख है खर्चा है लेकिन कैश नहीं गया, तो मेरे पास ड्रॉर में कितने पैसे मिलेंगे? आठ लाख। अब डिफरेंस आ गया। तो इसी डिफरेंस को कि मेरे पास कैश कुछ और होता है और बिजनेस के अंदर प्रॉफिट कुछ और होता है, ऐसा क्यों और क्या रीजन है, उसी में कुछ हम एडजस्टमेंट करते हैं माइनस प्लस, जिसके लिए हमें पता करना होता है कि एक्चुअल हमारे पास कैश है जो वो किस रीजन की वजह से ज्यादा है, किस रीजन की वजह से कम है। सिर्फ ये पर्पस होता है, इसलिए इस चैप्टर का नाम है कैश फ्लो। इसका मैं थोड़ा सा देखो, वैसे तो है नहीं, मैं अगर थोड़ा सा एग्जांपल लूं तो बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, उसमें भी यही प्रॉब्लम फेस किया था, बैंक में कुछ और है, कैश में कुछ और, तो हम वहाँ पे भी कोई अकाउंट थोड़ी बनाते थे, स्टेटमेंट बनाते थे।
Plus minus, balance as per passbook, balance as per cash book, थोड़ा बहुत याद हो तो। यहाँ पे भी कोई अकाउंट नहीं बनेगा, यहाँ पे क्या बनेगा, स्टेटमेंट। तो cash flow statement जो है वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री रिवाइज्ड। अब रिवाइज्ड का मतलब क्या है, पहले आया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री, फिर कुछ चेंजेस किया तो उसको थ्री को ना चेंज करके उसका नाम क्या रख दिया, रिवाइज्ड। अब आ गया हमारा कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर जो कि इसके ऊपर एप्लीकेबल है, जिसकी चर्चा मैं बाद में करूँगा, जैसे जैसे आगे कॉन्सेप्ट बढ़ता जाएगा उस कॉन्सेप्ट को मैं लेके आऊँगा। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर में क्या है। अब तो आपको यह समझ में आ गया कि भाई हम cash flow statement क्यों बना रहे हैं, क्योंकि जो हमारे बैंक में पैसा होता है या हमारे जेब में पैसा है और जो हमारे पी एंड एल में दिख रहा है, ये दोनों मैच ही नहीं करता, इस रीजन की वजह से। लेकिन इसको ठीक करने के तीन तरीके हैं, तीन बेसिकली पार्ट में डिवाइड कर दिया गया इस स्टेटमेंट को। तीन पार्ट कौन-कौन सा डिवाइड कर दिया वो भी देखते हैं हम एक बार। बड़ा ही आसान चैप्टर है ये। तीन पार्ट अगर मैं डिवाइड करने की बात करूँ तो एक पार्ट था हमारा, बिल्कुल ध्यान से समझना है इसको, थोड़ा सा भी ध्यान उधर उधर करोगे कंसेप्ट चला जाएगा आपका। ऑपरेटिंग एक्टिविटी, जिसको हम बोल सकते हैं cash flow from operating activity. एक पार्ट तो हमारा है ऑपरेटिंग एक्टिविटी। दूसरा पार्ट में डिवाइड कर दिया गया financing, uh, investing activity, cash flow from investing activity, investing activity दूसरा पार्ट डिवाइड किया गया। पहले क्या था, सब एक में ही हो जाता था फंड फ्लो के अंदर, पता ही नहीं चलता था कौन सा पैसा कहाँ से आ रहा है कहाँ से जा रहा है, मैसअप हो जाता था पूरा। तो थ्री के बाद रिवाइज हुआ, जैसे जैसे रिवाइज होता गया तो तरीका भी थोड़ा चेंज करते गए। इसके बाद थर्ड पार्ट जो है cash flow from financing activity, financing activity, तीन पार्ट। तो अभी तक हमने क्या समझा, अगर मैं वन वर्ड में बोलूं तो एक तो ये पता चल गया कि हमें cash flow statement क्यों बनाते हैं, और एक दूसरा पॉइंट हमें इसके अंदर ये समझ में आया कि इसको बनाने के लिए तीन पार्ट में डिवाइडेड है। एक का नाम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, एक का नाम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, एक का नाम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। लेकिन अभी मैंने ये नहीं बताया कि इसको कैसे बनाया जाएगा।
थोड़ा सा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पे लेके चलता हूं। एग्जाम में सिर्फ ऑपरेटिंग भी आ जाता है, सिर्फ इन्वेस्टिंग भी आ जाता है, सिर्फ फाइनेंसिंग भी आ जाता है। अगर एग्जाम में तीनों पूछ ले तो उसको बोल देते हैं cash flow statement आ गया। अगर पूछ ले ऑपरेटिंग एक्टिविटी तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी आ गया। <laughs> बेसिकली <coughs> आप एक मैं आपके सामने बना रहा हूं P and L, profit and loss, ध्यान से समझना बिल्कुल इसको, कोई मुश्किल नहीं है। एक मैं आपके सामने प्रॉफिट एंड लॉस, बस फॉर्मेट है, इसके अंदर कुछ ज्यादा लिखूंगा नहीं। यहां पे क्या आता है, यहां पे सैलरी, वे आपका सारे के सारे एक्सपेंस, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट सब आ जाते हैं यहाँ पे। इस साइड में income, rent receive, commission receive, interest receive सब आ जाता है इनकम। साथ के साथ मैं एक बैलेंस शीट बना देता हूं। बैलेंस शीट, बैलेंस शीट के अंदर से कुछ आइटम मैं यहां पे हाईलाइटेड करूंगा, जैसे शेयर कैपिटल और net profit. Net profit, net profit कौन सा होता है पता है? जो यहां से आता है, प्रॉफिट एंड लॉस। इसके बाद एक होता है हमारा नॉन करंट लायबिलिटी, एनसीएल। जब बैलेंस शीट करवाया था तो एक आता है नॉन करंट लायबिलिटी। इसके बाद एक आता है हमारा करंट लायबिलिटी, यानी लायबिलिटी साइड में अगर मैं मेन मेन पॉइंट बताऊं तो ये पॉइंट है। एसेट साइड में आता है एक आपका नॉन करंट एसेट, जिसके अंदर गुडविल यानी इंटेंजिबल, बिल्डिंग यानी टेंजिबल, ये दोनों पार्ट हैं। इसके बाद एसेट साइड में आता है एक इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट। एक आता है हमारा current liability, current assets. Current assets में मैं दो पार्ट कर देता हूं, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। आपके लिए ये वर्ड न्यू नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब बैलेंस शीट आप करोगे तो उसके अंदर एक हेडिंग आता है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, उसमें कैश आता है, उसमें बैंक आता है, उसमें मार्केटेबल सिक्योरिटी आ जाता है। उसके बाद अदर देन जो लिखा है इसके अलावा करंट एसेट ये है। अब ध्यान से देखें, ये सारा बैलेंस शीट और उस साइड पी एंड एल। हमें बनाना cash flow statement है, तो एग्जामिनर हमें cash flow statement बनाने के लिए बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस ही देगा। इसी की मदद से हम cash flow statement बनाएंगे। सबसे पहले तो profit and loss, profit and loss की हेल्प लेंगे, लेकिन कौन से एक्टिविटी को बनाने के लिए हेल्प लेंगे? तो सिर्फ और सिर्फ हम प्रॉफिट एंड लॉस की हेल्प लेंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी को बनाने के लिए। यानी इसके आइटम को जो प्रॉफिट एंड लॉस है इसके सारे के सारे इंफॉर्मेशन को आप कौन से एक्टिविटी के अंदर यूज करोगे? ऑपरेटिंग। अब जैसे कि पी एंड एल देता है, कई स्टूडेंट क्या करते हैं, पी एंड एल दे रखा है और वो उसके अंदर पूछते हैं कि सर इसके अंदर रेंट रिसीव दे रखा है, तो या फिर इसके अंदर आपका पूछते हैं कुछ ऐसा एक्सपेंस पूछ लिया जैसे loss on sale of fix assets है, तो फाइनेंसिंग में कहाँ दिखाएं या इन्वेस्टिंग में जाएगा, वो कंफ्यूज हो रहे हैं फाइनेंसिंग में जाएगा या इन्वेस्टिंग में जाएगा। तो आपको ऐसे कंफ्यूज नहीं होना, आपको तो पता है भाई प्रॉफिट एंड लॉस के सारे आइटम कहाँ पे लेके जाएंगे हम, ऑपरेटिंग बनाने के लिए यूज होगा। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस में से क्या क्या होगा वो सारी बातें अभी देखेंगे। और ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाने के लिए क्या देखना है, बस प्रॉफिट एंड लॉस नहीं, एक करंट लाइबिलिटी का भी यूज होगा, एक करंट लाइबिलिटी भी यूज होगा, बस करंट लाइबिलिटी। इसके बाद एक करंट एसेट्स भी यूज होगा। यानी ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाने के लिए आपको तीन इंफॉर्मेशन चाहिए, एक बैलेंस शीट के, दो बैलेंस शीट के एसेट्स में से और पी एंड एल पूरा का पूरा, एक लाइबिलिटी और एक पी एंड एल। लेकिन करंट लाइबिलिटी में बैंक ओवरड्राफ्ट नहीं होगा, करंट एसेट्स में से कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट नहीं होगा। प्रॉफिट एंड लॉस अभी मैं बस जस्ट ओवरव्यू दे रहा हूं, इसके बाद करेंगे तो फिर पूरा क्वेश्चन ही करेंगे वो तो। यानी ये भी यूज हो गया हमारा और ये भी यूज हो गया। अब बच गया मेरे पास जो मेरे पास ये दिख रहा है ये है। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बनाने के लिए हमारा यूज होगा सिर्फ और सिर्फ ये दोनों पार्ट। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ ये दोनों, यानी अगर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बनाना है तो नॉन करंट एसेट्स और अब जैसे मैंने बोला फिक्स एसेट्स, फिक्स एसेट्स में कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा है, बच्चा बोलता है कि सर मुझे तो समझ ही नहीं आता, कभी आप ऑपरेटिंग में डाल देते हो, कभी फाइनेंसिंग में डाल देते हो, फिक्स एसेट्स कहाँ लिखे बताओ, इसमें तो याद करना बड़ा मुश्किल है। सिंपल है भाई, फिक्स एसेट्स है तो फिक्स एसेट्स किसका पार्ट है, नॉन करंट। तो आप अगर सोच रहे हो फाइनेंसिंग में जाओगे तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो, आप सोच रहे हो इन्वेस्ट ऑपरेटिंग में कहाँ लिखे, माइनस करे प्लस करे, वो तो बिल्कुल गलत है। आपका सिंपल क्या होना चाहिए भाई, ये तो इन्वेस्टिंग का पार्ट है, इन्वेस्टिंग में सोच लो माइनस होगा या प्लस होगा।
यानी आप जब बैलेंस शीट और पी एंड एल देगा तो आप जहाँ पे देखो तो आपको पता होना चाहिए जहाँ देख रहे हैं वो किससे रिलेटेड है। ये नहीं कर रहे हो फाइनेंसिंग एक्टिविटी और पी एंड एल को लेके बैठे हुए कि भाई फाइनेंसिंग एक्टिविटी करना है, प्रॉफिट एंड लॉस में से समझ नहीं आ रहा कौन सा आइटम ले कौन सा नहीं ले, तो वो तो फिर गलत ही है, आप फिर गलत जा रहे हो। सब यूज हो गया, अब इधर बच गया ये। देखो तो नेट प्रॉफिट क्या मैंने यूज कर लिया या नहीं किया? कर लिया। जब पी एंड एल यूज कर रहा हूँ मैं तो पी एंड एल पूरा ही यूज हो गया, तो क्या ऑटोमेटिक नेट प्रॉफिट ये भी यूज हो गया? तो मैं यहाँ से नेट प्रॉफिट को हटाई देता हूँ, यूज हो गया। नेट प्रॉफिट भी कहाँ का पार्ट है हमारा? पी एंड एल यानी ऑपरेटिंग एक्टिविटी का। अब सब यूज हो गया, एक एसेट्स में बच गया, दो बच गए। इसको यूज करने के लिए लाइबिलिटी में इन दोनों का जो यूज करोगे ये होगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी में। तो इन दोनों को मैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी में लिखूँगा शेयर कैपिटल नॉन। अब एक बच्चा मेरे से पूछता है सर बिल्डिंग मैंने खरीद लिया, फाइनेंसिंग में प्लस होगा या माइनस होगा? तो सबसे पहले बिल्डिंग खरीदा तो भाई फाइनेंसिंग कहाँ से आ गया? बिल्डिंग किसका पार्ट है? इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है। सेम ऐसे एक बच्चा पूछता है, मान लो सर मेरा शेयर कैपिटल पहले पाँच लाख था, अब दस लाख हो गया, बताओ ऑपरेटिंग एक्टिविटी में कहाँ दिखाएँ? क्वेश्चन ही गलत है भाई, शेयर कैपिटल तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से वो पार्ट ही नहीं है, किसका पार्ट है हमारा? अब इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा? ऑपरेटिंग एक्टिविटी, बिजनेस को चलाने के लिए। ऑपरेटिंग का मतलब क्या होता है? चलाना। तो बिजनेस को चलाने के लिए सारे पी एंड एल के आइटम यूज होते हैं, बिजली का बिल, पानी का बिल आपका, या फिर इंटरेस्ट, ये सब। और बिजनेस को चलाने के लिए करंट लाइबिलिटी भी यूज होता है, उधार खरीदना, उधार बेचना, पेमेंट बाद में देंगे सैलरी, करंट एसेट्स का भी यूज होता है, डेटर से पैसे लेना देना। तो ऑपरेटिंग में सिर्फ यहाँ से पी एंड एल उठ के चला गया और करंट एसेट चला गया और करंट लाइबिलिटी चला गया। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है पैसे लगा दो, वो पैसे वापस उस पर इनकम कमा कमा के देता रहेगा वो। जैसे बिल्डिंग, फर्नीचर या मशीनरी लिया तो वो आपने लगाया है, उससे आपको इनकम जनरेट होगा, इसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। फाइनेंस, पैसा, उधार, कर्जा, तो फाइनेंस आएगा आपका शेयर्स और लोन, डिबेंचर वगैरह से, जो भी है, बॉन्ड्स हो गया, डिबेंचर हो गया। नॉन करंट में तो देखो जब हमने करा था तो पूरा करा था नॉन करंट लाइबिलिटी में long term borrowing, other long term borrowing, long term provision या फिर बॉन्ड्स वगैरह सब था उसके अंदर लगभग लगभग। अब क्या बच गया? सब यूज हो गया या कुछ बच गया?
ये आंसर होगा आपका। यानी तीनों एक्टिविटी को करोगे तो ये आंसर अगर आपका, क्योंकि हम यही जानना चाहते हैं ना भाई मेरा कैश कैसे आया, यही तो पता करना है कि कैश में क्यों फर्क आ रहा है। तो कैश का फ्लो स्टेटमेंट में यूज नहीं है कहीं भी, कैश वाला तो हमारा क्या निकल के आएगा आंसर। इस वजह से एड लेस करने की वजह से हमारा माइनस प्लस हो गया यहाँ पे। तो हम तीन एक्टिविटी करेंगे बेसिकली, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग। और इस्तेमाल किसका होगा? प्रॉफिट एंड और बैलेंस शीट बोथ, दोनों। प्रॉफिट एंड लॉस का इस्तेमाल होगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी को बनाने के लिए। बैलेंस शीट में से करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी का इस्तेमाल होगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाने के लिए। और इन्वेस्टिंग में दो चीजें का इस्तेमाल है, इन्वेस्टमेंट और नॉन करंट। फाइनेंसिंग में भी दो, शेयर कैपिटल। यानी आपके सामने अब मेरे हिसाब से बैलेंस शीट दे दे, जो एक्टिविटी बनाना हो, एग्जामिनर पी एंड एल भी देता है और बैलेंस शीट भी देता है और फाइनेंसिंग एक्टिविटी बोलता है बनाने को, तो आपका नजर सिर्फ शेयर कैपिटल और लॉन्ग टर्म पे जाना चाहिए। अगर आप पी एंड एल या फिर एसेट साइड में कुछ ढूँढने की कोशिश कर रहे हो तो आप तो गलत ट्रैक पे जा रहे हो फिर, ठीक है। अब बात करेंगे हम भाई प्रॉफिट एंड लॉस का कैसे यूज होगा, प्रॉफिट एंड लॉस का कैसे यूज होगा। तो प्रॉफिट एंड लॉस को मैं तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दूँगा। यहाँ पे सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस की बात कर रहा हूँ मैं। <laughs> हमारे प्रॉफिट लॉस में तीन तरीके के खर्चे या इनकम, बेसिकली चार होगा, एक एक्चुअल और तीन ऐसे होंगे जो कि अलग है थोड़ा, यहाँ से नहीं है, वो अलग किसी पार्ट का होना चाहिए। First non cash, non cash item, non cash item यानी हमारे प्रॉफिट एंड लॉस में नॉन कैश आइटम भी होता है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था डेप्रीशिएशन, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था लॉस ऑन, तो ये तो दो सिर्फ दिया था, और भी होता है। क्या क्या हो सकता है एक बार ये देखते हैं, क्या क्या हो सकता है देखते हैं। ये देखना एक बार रिकॉर्डिंग में आ रहा है नहीं आ रहा है ये वाला, ठीक है। नॉन कैश आइटम के अंदर देखते हैं क्या क्या होगा। सबसे पहला डेप्रीशिएशन, नंबर दो, loss on loss on sale of fix assets. Loss by sale of fix assets हो सकता है, लॉस बाय फायर हो सकता है, लॉस बाय थेफ्ट हो सकता है, तो ये सारी चीजें भी है, लेकिन उसको बाद में डिस्कशन करेंगे, ठीक है, उसको हम देखेंगे बाद में। लेकिन मैं कुछ मेन मेन आइटम यहाँ पे लिखूँगा, सिर्फ मैं अभी ओवरव्यू दे रहा हूँ, ये मत समझना कि सारा चैप्टर ही खत्म हो गया, अभी बस ओवरव्यू चल रहा है अभी इसका। और क्या होता है, और होता है हमारा गुडविल रिटर्न ऑफ। अब गुडविल रिटर्न ऑफ कैसे नॉन कैश, पहले मेरे बिजनेस का गुडविल 5 लाख था, अब मेरे बिजनेस का गुडविल 4 लाख हो गया, नुकसान हो गया ना 1 लाख का, लेकिन पेमेंट किसी को नहीं किया। लेकिन बोलोगे सर गुडविल तो नॉन करंट एसेट्स है, वो तो इन्वेस्टिंग का पार्ट है, तो यहाँ कैसे? अगर इंक्रीज होता है तो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टिंग का पार्ट है, अगर डिक्रीज होता है तो ऑपरेटिंग का बन जाता है। रिटर्न ऑफ का मतलब क्या होता है, कम हो जाना हमारा, ठीक है। इसके बाद general reserve increase. General reserve increase का मतलब, जनरल रिजर्व क्या होता है, बेसिकली किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए या फ्यूचर में अपने फाइनेंशियल पोजीशन को और बेटर बनाने के लिए हम एक रिजर्व बना लेते हैं। पहले जनरल रिजर्व 5 लाख था, अब प्रॉफिट कमाया, इसी में से डाल दिया 1 लाख, कितना हो गया मेरा 6 लाख। 1 लाख रुपए प्रॉफिट में से निकाल के डाला, पी एंड एल के डेबिट साइड में लिखा होगा या नहीं लिखा होगा? लिखा होगा ना जनरल रिजर्व के नाम से। याद करो आप, अ, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन, उसमें रिजर्व का एक पॉइंट आता था 10%, तो पी एंड एल के डेबिट में लिखा होगा। अगर पी एंड एल के डेबिट में लिखा है तो सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या पैसे बिजनेस से बाहर चले गए? वो तो पी एंड एल से निकल के हमारे कहां पहुँच गए? रिजर्व में। रिजर्व भी मेरे पास ही है और पी एंड एल भी मेरे पास है, तो ये नॉन कैश आइटम में चला जाएगा। तो नॉन कैश आइटम में आपने बता तो दिया कि पी एंड एल में से नॉन कैश आइटम ढूंढ के निकाल लेंगे, लेकिन करेंगे क्या? निकाल के अपने जो भी स्टेटमेंट बनाएँगे वहाँ प्लस कर दिया जाएगा। क्यों प्लस करेंगे? क्योंकि अभी आप देखो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले जो एग्जाम्पल लिया था, उस एग्जाम्पल में याद करो कि मेरा प्रॉफिट 6 लाख दिख रहा था, लेकिन मैंने बोला कैश कितना है मेरा, क्योंकि उसमें डेप्रिसिएशन भी ऐड कर दिया था और लॉस भी, इसीलिए, इसलिए नॉन कैश आइटम जो स्टेटमेंट बनाएँगे उसमें ऐड हो जाता है, क्योंकि प्रॉफिट को कम कर रहा है बट कैश नहीं जा रहा है यहाँ से। अगले पॉइंट की बात करते हैं, और क्या देखना है पी एंड एल में से? पी एंड एल में से हमें देखना है एक्सपेंस देखना है। एक्सपेंस का मतलब ये तो सारा ही खर्चा है, नहीं, एक्सपेंस सिर्फ आपको वो देखना है जो रिलेट करेगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी से। फाइनेंसिंग एक्टिविटी से मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं स्पेस का, मैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी मतलब कुछ ऐसे खर्चे हैं जो फाइनेंस का पार्ट है फिर भी पी एंड एल में डाला हुआ है, कैश जाता है मानते हैं लेकिन पी एंड एल में डाला हुआ है। जैसे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट किस पे दोगे? लोन पे। अब लोन है कहां का पार्ट? फाइनेंसिंग का पार्ट है ना, अगर तीनों एक्टिविटी में से देखा जाए तो फाइनेंसिंग में इसका ब्याज भी उसी से रिलेटेड जाना चाहिए। तो इसमें आपने पी एंड एल में डाल दिया है तो होना चाहिए फाइनेंसिंग का पार्ट, लेकिन आपने पी एंड एल में डाला हुआ है जो कि ऑपरेटिंग का मान रहे हो आप। तो इसलिए अगर कोई भी खर्चा हमारा होगा फाइनेंसिंग एक्टिविटी से तो उसको भी हम इसमें हाईलाइट करेंगे, और कहां से ये मिलेगा हमें? प्रॉफिट एंड लॉस से या एडजस्टमेंट में से। फाइनेंसिंग एक्टिविटी का क्या-क्या हो सकता है? जैसे इंटरेस्ट, और क्या हो सकता है? डिविडेंड। इसी के ऊपर ए एस फोर लगा है, वो बाद में डिस्कस करेंगे। और क्या हो सकता है फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट? मेनली तो ब्याज जाएगा या शेयर होल्डर को क्या जाएगा? डिविडेंड। है ही दो चीज, क्या क्या है? एक शेयर कैपिटल और एक क्या है? डिबेंचर। तो डिबेंचर लोन वाले पे तो चला जाएगा ब्याज, और उस पे क्या चला जाएगा? तो दो ही पार्ट होगा। चलो हमने इसको ढूंढ भी लिया अपने प्रॉफिट एंड लॉस में से, और ऑपरेटिंग के अंदर हम लेके भी आ गए, तो क्या करें, माइनस या प्लस? तो इसको भी हम कर देंगे प्लस, लेकिन ये एडजस्टमेंट का पार्ट होगा। थर्ड पॉइंट हम देखेंगे, इनकम से बात करेंगे। Income relate to investing activity. Income relate to investing activity. अब income relate to investing activity का example, income relate to investing activity में क्या क्या आ सकता है? रेंट। रेंट कहां से मिलेगा? रेंट रिसीव करोगे, पी एंड एल के क्रेडिट में दिखाओगे। रेंट मिलता कहां से? बिल्डिंग से। तो बिल्डिंग की इनकम है तो बिल्डिंग वाले पार्ट में जाना चाहिए ना, और बिल्डिंग कहां का पार्ट है? इन्वेस्टिंग का पार्ट है। तो इसलिए प्रॉफिट एंड लॉस में कोई इनकम अगर आपने क्रेडिट किया हुआ है जो कि जनरेट हो रहा है इन्वेस्टमेंट के वजह से, तो वो कहां चले जाएगा? हमारा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट होना चाहिए। लेकिन गलती से आपने पी एंड एल में दिखा के रखा है। हमें एक स्पेसिफाइड तरीके से cash flow statement बनाना है, हर जगह का एक्चुअल कैश फ्लो बताना है कि इस एक्टिविटी से कितना हुआ, इस एक्टिविटी से कितना हुआ, इस एक्टिविटी से कितना हुआ। इसलिए कौन-कौन सा इनकम हो सकता है, अगर मैं उसका एग्जांपल दूं तो हो सकता है रेंट रिसीव या पेड, इंटरेस्ट, और डिविडेंड वैसे हालांकि होगा नहीं, लेकिन मैं डिविडेंड भी लिख देता हूं। तो इसको क्या करें, इनकम बढ़ा रहा है ना, प्रॉफिट एंड लॉस का इनकम बढ़ा रहा है तो प्रॉफिट भी बढ़ के आ रहा होगा, हटाओ इस इनकम को, तो इसको करना पड़ेगा माइनस, क्योंकि इन्वेस्टिंग का पार्ट है, हमारे प्रॉफिट का पार्ट नहीं है, ये इन्वेस्टिंग का पार्ट है। हम इसे क्यों हटा रहे हैं, है कहां का पार्ट, इन्वेस्टिंग का, इसे इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टिंग में जाना चाहिए ना, यहां से माइनस कर रहे हैं, पर चिंता मत करो, इन्वेस्टिंग में जोड़ दूंगा मैं जाके। इन्वेस्टिंग में क्या करूंगा, फाइनेंसिंग का पार्ट है, मैं यहां से प्लस कर रहा हूं, लेकिन फाइनेंसिंग में जाके माइनस कर दूंगा मैं, यानी दो, यानी बेसिकली मैं आपको बताऊं तो इन दोनों का जिसके ऊपर मैं स्टार बना रहा हूं, ये दोनों की डबल एंट्री होनी है। एक तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में या ऐड हो रहा होगा या लेस, और दूसरा या जा रहा होगा फाइनेंसिंग में या इन्वेस्टिंग में, दोनों जगह। तो ये दोनों बेसिकली आपको एडजस्टमेंट में ज्यादा से ज्यादा देखने को मिलेगा, पी एंड एल में देखने को। तो हम तो आज सिर्फ मैं ऑपरेटिंग की सिर्फ डिस्कशन करूंगा, पहले ऑपरेटिंग अच्छे से सीखेंगे, फिर इन्वेस्टिंग, फिर फाइनेंसिंग, तब जाके हमारा कैश फ्लो जब तक पूरे अच्छे से नहीं समझ में आ जाएगा तब तक हम एक एक्टिविटी को नहीं स्किप करेंगे, एक साथ तीनों की बात नहीं करूंगा। लेकिन हाँ, जब तीनों कॉन्सेप्ट है तो थोड़ा थोड़ा बताता जाऊंगा, वहां भी जाता वहां जाता, जब वहां करेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। प्रॉफिट एंड लॉस पूरा का पूरा यूज हो गया, लेकिन बोलोगे सर सैलरी, बोलोगे सर आप इलेक्ट्रिसिटी बिल, बोलोगे ऑडिट फीस या फिर वेजेस, बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं, वो तो बताया नहीं कहां जाएगा। जो एक्चुअल ऑपरेटिंग के लिए खर्चे हैं वो सही दिखाए हुए, उसका कुछ नहीं करना। कमीशन रिसीव इनकम है, बिजनेस का इनकम है, कुछ नहीं करना। रेंट पेड, बिजनेस चलाने के लिए रेंट देना पड़ता है, सही दिखा रखा है, कुछ नहीं करना उसका। यानी प्रॉफिट एंड लॉस में से जो बिजनेस चलाने वाले एक्चुअल खर्चे हैं उसको तो कुछ नहीं देखना, उसमें से सिर्फ इन पॉइंट को निकालना है। कौन कौन से? नॉन कैश आइटम वाले पॉइंट को। उसमें से कौन से पॉइंट निकालना है ढूंढ के हमें, जो हमारा रिलेट करता है फाइनेंसिंग एक्टिविटी से वो खर्चा, और उसमें से निकालेंगे ढूंढ के इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से रिलेटेड जो भी हमारा इनकम है उसको। स्टेटमेंट जब बनाएंगे कैसे बनेगा, हेडिंग वो बाद में, अभी ओवरव्यू दे रहा हूं मैं बस, अभी सिर्फ ओवरव्यू है ये कि हमारा ये चीजें प्लस होगा, ये चीजें माइनस होगा, ये चीजें प्लस होगा, बस। यानी ऑपरेटिंग एक्टिविटी में एक पार्ट कर लिया प्रॉफिट एंड लॉस का कैसे ट्रीटमेंट होगा। दूसरा करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी। मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, मान लो मेरा क्रेडिटर क्या करंट लाइबिलिटी का पार्ट है, पहले ये बताओ। है, बिल्कुल है करंट लाइबिलिटी का पार्ट। क्रेडिटर अगर मैं बोलूं मेरा एक लाख है और अब मेरा नेक्स्ट ईयर में या फिर एंड में मेरा क्रेडिटर जो है अस्सी हजार बच गया, क्या रीजन रहा होगा? पेमेंट कर दिया होगा, एक लाख था बीस हजार का पेमेंट कर दिया, अस्सी हजार बचा है। तो नॉर्मली cash flow statement में कई बार आप सुनोगे तो कई बार बोला जाता है कि cash flow statement क्या है, डेफिनेशन भी पढ़ोगे तो what is the inflow and outflow. Inflow जो होता है उसको प्लस कर देते हैं, आउटफ्लो जो होता है माइनस कर देते हैं, पर पूरे पे आप एक्सेप्ट सब पे ऊपर एप्लीकेबल नहीं कर सकते, आप कहीं कहीं पे इसके बारे में सोचा जाता है। तो यहाँ पे मेरा पैसा जा रहा है या आ रहा है, आउटफ्लो है या इनफ्लो है? तो आउटफ्लो हमेशा माइनस होता है। आप पी एंड एल वाले आइटम पे ये कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल नहीं करोगे, इसमें तो ना तो आउटफ्लो ना इनफ्लो, तो फिर क्यों प्लस कर दिया बोलोगे? नहीं, आप जगह जगह पे कैसे इस्तेमाल करना है उसको अलग अलग तरीके से सीखेंगे आप। आप पूरे चैप्टर पे एक ही कॉन्सेप्ट नहीं लगा सकते आउटफ्लो इनफ्लो वाला। <coughs> तो पैसे हमारे पास से जा रहा है, यानी इसके अंदर cash flow statement में जो ट्रीटमेंट होना चाहिए वो होना चाहिए सिर्फ बीस हजार रुपए का, वो भी माइनस होना चाहिए। सेम चलो मैं एसेट्स की बात करूं, अगर पहले मेरा डेटर था एक लाख का, अब मेरा डेटर है अस्सी हजार का, अब बताओ इनफ्लो है या आउटफ्लो? इनफ्लो हो रहा है, अब भी बीस हजार है, ऐड होगा, <coughs> एक माइनस हो रहा है एक प्लस हो रहा है, वो देखना पड़ रहा है हमें कैसे। तो हम इसको एक बहुत ही सिंपल तरीके से सीखेंगे जिसके अंदर हम कभी भूलेंगे नहीं कि इनफ्लो आउटफ्लो या फिर प्लस होगा या माइनस, एक बार में याद हो जाएगा। बस मैं कुछ चीजें पूछूँगा उसका जवाब सोच के देना। अगर मेरे बिजनेस का लाइबिलिटी बढ़ जाता है तो आप मेरे बिजनेस को बोलोगे बेटर चलने लग गया या बेकार हो गया है। अगर लाइबिलिटी मेरे बिजनेस का कम होता जा रहा है तो गुड है, मेरे बिजनेस गुड, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, लाइबिलिटी खत्म। मेरे बिजनेस का एसेट्स इंक्रीज होता जा रहा है, भाई बिजनेस तरक्की कर रहा है, कितने एसेट्स ले लिए और एसेट्स बेचने लग गया, कम होता जा रहा है, बैड। यानी आप लाइबिलिटी को देखकर ये बता सकते हो कि बिजनेस के लिए गुड है या फिर बिजनेस के लिए बैड, और एसेट्स को भी देख के बता सकते हो कि बिजनेस के लिए गुड है या फिर बैड। तो मैं अगर आपको करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं, ट्रीटमेंट ऑपरेटिंग एक्टिविटी में है, लेकिन कुछ ना कुछ तो प्लस होगा और कुछ ना कुछ और प्लस होगा हमेशा बैड वाला, जो बिजनेस के लिए बैड हो। देखो ये क्या हो रहा है, घट रहा है ना, तो एसेट्स कम होने के लिए बिजनेस के लिए तो बैड ही है, तो वो ऐड हो जाएगा। सेम ऐसे लाइबिलिटी बढ़ जाए, आउटस्टैंडिंग रेंट था 5 लाख, अब हो गया 6 लाख, तो बढ़ गया लाइबिलिटी, वो भी प्लस होगा हमारा। और जो गुड होगा बिजनेस के लिए, फेवर में होगा, वो क्या होगा, क्रेडिटर कम हो गया, एक से कम हो गया ना, तो क्या हो रहा है हमारे लिए, माइनस में। तो आप सिंपल सोचना, ये नहीं सोचना क्या प्लस होगा क्या माइनस होगा, कैसे करें नहीं करें, पता ही नहीं चलता, कभी डिक्रीज ऐड हो जाता है इंक्रीज। सिंपल सोचना है, बिजनेस के लिए अगर गुड है माइनस कर देंगे, और बिजनेस के लिए बैड है तो प्लस कर देंगे अपने ऑपरेटिंग एक्टिविटी के स्टेटमेंट में। यानी अगर मैं फिर भी इसको और लिखूं तो और पता है मैं कैसे लिखूंगा इसको, मैं लिखूंगा प्लस कब होगा, जब मेरा एसेट के साथ क्या हो रहा हो और लाइबिलिटी के साथ। ये गुड कब हो सकता है, दो ही रीजन हो सकता है, एसेट्स के साथ और लाइबिलिटी, सिंपल तरीका है। लेकिन करंट एसेट्स में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट नहीं मान लेना, क्योंकि मैंने बताया वो तो आंसर होगा। और करंट लाइबिलिटी में आप बैंक ओवरड्राफ्ट मत मान लेना, बैंक ओवरड्राफ्ट हमारा फाइनेंसिंग का पार्ट होता है, जो कि हम धीरे धीरे जब फाइनेंसिंग पे आएंगे तो अपना फाइनेंसिंग की पूरी बातें बताऊंगा। तो अभी बस मैं ओवरव्यू दे रहा हूं यहां पे। तो cash flow statement accounting standard 3 revise, जो कि हमारे एग्जाम में 8 नंबर का आने वाला है, इसके अंदर 3 एक्टिविटी हम सीखेंगे, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग। ऑपरेटिंग एक्टिविटी को जब करेंगे तो हमें सामने बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस मिलेगा। ऑपरेटिंग एक्टिविटी को करने के लिए बैलेंस शीट में से 2 पॉइंट पिक करना है, करंट एसेट्स और, और उसको ऐड कब करना है, लेस कब करना है, ये रहा। और पी एंड एल में से सबको पिक करना है, लेकिन 3 पार्ट डिवाइड कर दिए पी एंड एल में जो पिक करेंगे। नॉन कैश आइटम को क्या कर देंगे, और रिलेट टू फाइनेंसिंग एक्टिविटी के रिलेटेड एक्सपेंस और रिलेट टू इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का इनकम माइनस ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो जाएगा। लेकिन अगर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी करना है तो आपको देखना पड़ेगा फिक्स एसेट्स और यानी नॉन करंट एसेट्स और इन्वेस्टमेंट। फाइनेंसिंग करने के लिए शेयर कैपिटल, और डिबेंचर, ये रहेगा। अब थोड़ा सा मैं डिविडेंड, जैसे कि थोड़ा सा सिलेबस में एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं आपसे। डिविडेंड ना इसमें कई तरीके के आएंगे। एक होता है हमारा प्रपोज डिविडेंड, एक होता है हमारा इंटरिम डिविडेंड। दोनों में डिफरेंस क्या है? प्रपोज डिविडेंड क्या होता है बेसिकली? अब मुझे सिंपल से वर्ड में बताओ, डिविडेंड कब दिया जाता है? प्रॉफिट निकालने के बाद या प्रॉफिट निकालने से पहले? बाद में। बिजनेस स्टडी में आपने पढ़ा होगा, जैसे कि मैं मान लो 20 करोड़ रुपए मुनाफा आया, मैंने आपसे बोला जी मुझे 20 करोड़ रुपए का कंपनी ने प्रॉफिट, आप सब मीटिंग में हो तो मैंने बोला 20 करोड़ कंपनी ने प्रॉफिट कमाया है, हम चाहते हैं 20 करोड़ बांटना, लेकिन ना एक मैं आपको प्लान बता रहा हूं, समझ में आए तो बताना, 10 करोड़ रुपए का ना मुझे एक नया ब्रांच ओपन करना है, तो अगर मैं आप में 20 करोड़ रुपए बांट दूंगा तो 10 करोड़ मुझे लोन लेके ब्रांच ओपन करना पड़ेगा, लेकिन अगले साल का प्रॉफिट क्या होगा, कम होगा ब्याज की वजह से, तो अगले साल डिविडेंड कब मिलेगा? या तो ऐसा कर लो आपको 10 करोड़ रुपए का मत लो मुझसे, 10 करोड़ आप सब मैं बांट देता हूं और आप 10 करोड़ रुपए मुझसे अभी मत मांगो, मैं इसी 10 करोड़ को कहां इन्वेस्ट कर दूंगा, कहीं ना कहीं। तो 20 करोड़ का प्रॉफिट था, उसमें से 10 करोड़ रुपए मैंने बचा लिए, किस लिए? अपने किसी काम के लिए, और 10 करोड़ क्या करे मैंने बांट दिए। जो दो 10 करोड़ बचा लिए उसको बोलते हैं रिटेन अर्निंग। और जो 10 करोड़ मैंने आपको बांट दिए, कितने में बांटने हैं 10 करोड़? एक ही को दे दूं क्या सारा? दूसरे बोलने लगेंगे। जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स है सबको डिवाइड करके हर एक को उतने उतने दे दो। यानी प्रॉफिट और लॉस निकालने के बाद अब मुझे बताओ प्रॉफिट एंड लॉस 31 मार्च को निकल जाता है क्या हमारा? बनाते तो 31 मार्च का है, क्या 31 मार्च को प्रॉफिट या लॉस हम बता सकते हैं किसी कंपनी को? नहीं बता सकते। कई तो ऐसा काम होता है जो कि रात में भी बिजनेस चल रहा होता है, नाइट ट्रेडिंग भी हो रहा होता है। आप ऑनलाइन शॉपिंग का ले लो, जब मन करेगा रात में 2 बजे उठ गए, 2 बजे आप शॉपिंग करने लग गए, बिजनेस की तो एंट्री हो रही है ना उस टाइम पे। तो गवर्नमेंट नॉर्मली क्या कहता है आपसे कि जी पॉसिबल ही नहीं है कि आप 31/3 को अपना बैलेंस शीट बना लो। इसको बनाने के बाद कंपनी आपको 30 सितंबर तक का टाइम दिया जाता है, यानी 6 मंथ का टाइम दिया जाता है, अपना प्रॉफिट एंड लॉस बना लो, बैलेंस शीट बना लो, cash flow statement बना लो, 6 महीने का टाइम। इसके बाद आपको जो भी शेयर होल्डर को बुलाना है, क्या बताना है नहीं बताना है, इस 6 महीने के अंदर बताओ। यानी 31 मार्च तक तो बता नहीं सकते, 6 महीने के बाद बताओ। और 6 महीने के बाद बताओ, अगर इससे लेट हो गए तो एज पर इनकम टैक्स आपके ऊपर फाइन लगाया जाता है। वो कुछ भी हो सकता है, लाख रुपए पर डे भी हो सकता है, 50,000 भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है।
तो छह महीने, यानी एक बात तो पक्का हो गया कि 31 मार्च को हम प्रॉफिट बनाते निकालते उस दिन तक का है, लेकिन बनता नहीं है उस दिन, बनता उसके बाद है। अब मैंने आपको मीटिंग में बुला लिया, सपोज करो प्रॉफिट एंड लॉस निकाल के बैठ गया मैं दो महीने बाद निकाल लिया। अब मैंने बोला दो महीने बाद प्रॉफिट एंड लॉस निकाल लिया, सारे शेयर होल्डर को बुला के खुशखबरी देते हैं कि डिविडेंड देंगे। आप सबको बुला लिया मैंने कि इस बार आपको दस दस रुपए डिविडेंड दिया जाएगा। आप दस दस रुपए का मतलब समझते हो? दस रुपए का तो शेयर ही खरीदा था, लाख रुपए अगर मेरी कंपनी में लगाए थे तो लाख रुपए तो डिविडेंड ही मिल रहे हैं, हंड्रेड परसेंट डिविडेंड दे रहा हूं, तो कितनी अच्छी बात है। नॉर्मली कंपनी इतनी डिविडेंड देती नहीं है। तो दस दस रुपए हर किसी को डिविडेंड दिया जाएगा। अब मैंने दो महीने बाद बोला कि दस दस रुपए आप सभी को डिविडेंड दिया जाएगा, तो अब ऐसा कभी भी नहीं होगा कि मैं दस का गड्डी निकालूं हर किसी को देने लग जाऊं, ये नहीं हो सकता कभी। इसके अंदर क्या होगा, दस दस रुपए दूंगा, अब सुन लिया ना, अब घर जाओ, दस दस रुपए सुन लिया है, घर जाओ, दस बारह दिन में आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो मैंने मीटिंग में प्रपोज किया, ऑफर किया है सिर्फ कि भाई दस दस रुपए आपको डिविडेंड मिलेगा, मिलेगा भी नहीं, बाद में मिल जाएगा। अब मैंने यहां पे बोला कि दस दस रुपए आपको दूंगा, लेकिन मैं इस साल की इनकम की बात कर रहा हूं या पिछले साल की? पिछले साल की इनकम की बात कर रहा हूं ना मैं। आपको जो मैं खुशखबरी, जो भी मैं आपको यहां पे, मैं यहां पे बताना चाहता हूं वो इस साल की इनकम का अगले साल में बता रहा हूं। तो प्रपोज डिविडेंड हमेशा याद रखना, वो डिविडेंड होता है जो मीटिंग में प्रपोज किया जाता है, लेकिन मिलता तो वही है, लेकिन कुछ टाइम के, इसलिए इसका नाम पड़ गया प्रपोज डिविडेंड। और प्रपोज डिविडेंड हमेशा करंट ईयर में, जिस साल का मान लो प्रपोज डिविडेंड है तो उस साल पेमेंट नहीं हो सकता। पेमेंट कब होगा? अगले साल, क्योंकि यहां प्रपोज किया है मैंने तो इस साल के पी एंड एल के डेबिट में डाला होगा मैंने एक तरीके से, जैसे भी होता है हमारा। तो प्रपोज अगर पिछले साल की बताऊं, पिछले साल का इनकम था और इस साल अनाउंसमेंट हो रहा है, तो इस साल हम कुछ ना कुछ पैसे डिविडेंड का देंगे, तो जो इस साल मैं डिविडेंड दूंगा इस साल के इनकम का नहीं दूंगा, पिछले साल, और इस साल के इनकम का नेक्स्ट ईयर। ये चलता रहता है इसके अंदर, क्योंकि आप दे नहीं सकते ना उस साल। अगर इस साल ही देना चाहते हो तो निकाल लो इकतीस मार्च को बैलेंस शीट, बना ही नहीं सकते आप इकतीस मार्च को बैलेंस शीट। एक होता है इंटरिम डिविडेंड, प्रपोज डिविडेंड पता चल गया किस तरीके से प्रपोज। एक interim dividend, interim dividend company को बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट मिल गया, मान लो कोई अगर इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है तो दिल्ली के अंदर मेट्रो बनाने का बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, तो कंपनी को जब कॉन्ट्रैक्ट मिल गया तो एडवांस पैसा भी मिला होगा। कंपनी को पहले ही अंदाजा हो गया बैलेंस शीट बनाने से पहले, इस साल तो मुनाफा बहुत जबरदस्त आने वाला है मेरे कंपनी का। दिवाली के टाइम पे सारे शेयर होल्डर को बुला लिया, और मैंने बोला आप सबको इस बार 31 मार्च की बात छोड़ो, बीच में ही आपको डिविडेंड दिया जा रहा है। दिवाली तो नवंबर में आएगा ना, और बैलेंस शीट प्रिपेयर होगा मार्च में, लेकिन नवंबर में मैंने बोला ये लो आप सब पैसे आपको मिल जाएँगे, फटाफट आपके अकाउंट में सबके पैसे ट्रांसफर कर दिए गए। तो ये डिविडेंड जो पेड किया इस साल की पेड करना, इस इनकम इसी साल का था, इसी साल पेड कर दिया। तो ऐसे डिविडेंड जो कि बैलेंस शीट बनने से पहले, या फिर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूं साल के बीच में ही आप लोगों को दे दिया जाता है, उसको बोलते हैं इंट्रिम डिविडेंड। इंट्रिम का मतलब होता है बीच में, अंतराल, जो भी टाइम बीच में मिलता है। तो इंट्रिम डिविडेंड करंट ईयर का कब पेड करेंगे, नेक्स्ट ईयर में या करंट ईयर में ही हो जाता है? करंट ईयर में। तो यहाँ पे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट किस किस पे हो सकता है? बॉन्ड्स पे हो सकता है, डिबेंचर पे हो सकता है, लोन पे हो सकता है। डिविडेंड शेयर्स पे होगा, या तो पर्पोज होगा, purpose current year previous year format करेंगे, करंट ईयर वाला माइनस प्रीवियस ईयर वाला प्लस, इस तरीके से कुछ ना कुछ होगा हमारा जो कि हम फॉर्मेट में करेंगे। अभी तो मैंने फॉर्मेट स्टार्ट नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ ओवरव्यू चल रहा है आपका। तो cash flow statement में operating activity, financing activity, investing activity, operating activity बनाने के लिए आपको पी एंड एल का पूरा हेल्प लेना पड़ेगा, जिसमें से क्या-क्या non cash item, expense relate to financing, fix assets नहीं, फाइनेंसिंग एक्टिविटी, और income relate to investing activity. और क्या हेल्प लेना पड़ेगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाने के लिए? Current assets and current assets का cash and cash equivalent part है या नहीं है? नहीं है। और करंट लाइबिलिटी का बैंक ओवरड्राफ्ट पार्ट नहीं है। करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटी को चेक कैसे करना है? गुड है तो माइनस और बैड है तो, और गुड होने के दो रीजन, एसेट्स बढ़ जाए या लाइबिलिटी कम हो जाए। बैड होने के दो रीजन, लाइबिलिटी बढ़ जाए और एसेट्स कम हो जाए। ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी बन जाएगा। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बनाने के लिए हमें सोचना पड़ेगा नॉन करंट एसेट्स और इन्वेस्टमेंट कैसे होगा, क्या माइनस क्या प्लस, वो तो जब आएँगे इस पे तब बात करेंगे। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी बनाने के लिए क्या देखना पड़ेगा? Share capital. अब शेयर कैपिटल में कोई बच्चा पूछता सर प्रेफरेंस शेयर भी लेंगे? हाँ भाई, शेयर कैपिटल का पार्ट ही होता है प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर। और नॉन करंट लाइबिलिटी में डिबेंचर हो, बॉन्ड हो या फिर लोन। तो हम इसका फॉर्मेट अच्छे से समझेंगे पहले, फिर इसका, फिर इसका धीरे धीरे करेंगे। अभी आप बस इतना नोट कर लो, ओवरव्यू दिया है तो थोड़ा सा ओवरव्यू नोट कर लो पहले आप एक बार कैश फ्लो का।